आज मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ Better Call Saul. ये breaking bad का एक स्पिन ऑफ सीरीज है। breaking bad का जो लॉयर था उसकी ओरिजिन स्टोरी इस सीरीज में हमें सब दिखाई गई है। ये एक ही ओरिजिनल सीरीज की स्पिन ऑफ सीरीज है जिसको इतनी पॉपुलैरिटी कभी हिस्ट्री में मिली है। तो ये सीरीज भी बहुत ही देखने लायक है। तो चलिए शुरू करते हैं। Season one episode one start होता है और हमें दिखता है कि सॉल एक शॉप में काम कर रहा है। ये एक बेकरी टाइप फूड शॉप होता है। ये जो सीन है ये फ्यूचर का हमें दिखाया गया है, यानी कि इसके पहले बहुत सब बुरा हो चुका है, इसलिए अब वो यहाँ काम कर रहा है। सॉल काउंटर पर होता है, फिर उसे एक आदमी देखता है, वो उसकी तरफ ही देख रहा होता है, ऐसा उसे लग रहा होता है। सॉल की तरफ वो आता है, उसे लगता है कि उसे ही मारने वो आ रहा है, पर वो अपने फ्रेंड्स के यहाँ चला जाता है, यानी कि सॉल ने कुछ बुरा किया है और वो लोगों से डर रहा है। फिर वो हमें उसके घर में दिखता है, वो टीवी देख रहा होता है और बोर हो रहा होता है। फिर वो अपने कबर्ड से एक डीवीडी निकालता है, उसमें उसकी जो एडवर्टाइजमेंट होती है Better Call Saul की, उस एडवर्टाइजमेंट को प्ले करता है और फिर वो पुराने दिन याद कर रहा होता है। फिर हमारी सीरीज अब प्रेजेंट में आती है और हमें एक कोर्ट रूम दिखाया गया है। इस कोर्ट रूम में सब सॉल का वेट कर रहे होते हैं और सॉल बाथरूम में प्रिपेयर कर रहा होता है। वो एक टीनेजर्स की टीम को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। वो जूरी को बोलता है कि आप सबको याद होगा कि आप टीनेजर्स जब थे तब आप कैसे थे, कितने बैड डिसीजन आप लेते थे। मेरे क्लाइंट्स ने भी ऐसा ही कुछ किया था, पर अब उनको उतनी सज़ा होनी नहीं चाहिए। वो बोलता है कि हमें याद रखना है कि इस क्राइम में कोई हर्ट नहीं हुआ था, ये इतना सीरियस क्राइम भी नहीं है। फिर सॉल ये सब बताकर बैठ जाता है। डिफेंडेंट जो होता है वो फिर एक टीवी लाता है, उस टीवी पर उन टीनेजर्स ने क्या किया था ये हमें दिखाया जाता है। तो उन्होंने लैब में जाकर डेड बॉडी जो होती है, डेड बॉडी की सर को धड़ से अलग कर दिया था, इसलिए उन पर ये कोर्ट चल रहा होता है। हमें तो अब पता ही है कि उनको सजा तो होने ही वाली है। ये केस वही खत्म हो जाता है और जब सॉल चेक कलेक्ट करने जाता है तो उसे सेवन हंड्रेड डॉलर से मिलते हैं। सॉल उस लेडी को बोलता है जो उसे चेक दे रही होती है कि ये थ्री डिफेंडेंट थे, उनके लिए मुझे ट्वेंटी वन हंड्रेड मिलने चाहिए, पर वो उसे सिर्फ सेवन हंड्रेड ही देती है। वो डिसअपॉइंटेड होकर अपनी गाड़ी में बैठता है। उसे वहाँ एक कॉल आता है। ये केटलमन केस होता है। ये जो केटलमन होते हैं उनके आदमी ने काउंटी ट्रेजर से 1.5 मिलियन डॉलर्स चोरी किए होते हैं। तो ये सॉल के लिए बहुत ही बढ़िया केस होने वाला होता है। उसे पैसों की भी बहुत ज़रूरत होती है। वो फिर एक सेक्रेटरी की आवाज़ में बात करता है। उसका ऑफिस बहुत ही घटिया होता है, इसलिए वो अपने सेक्रेटरी की आवाज़ में उनसे बोलता है कि क्यों ना हम कैफ़े में मिले। फिर कैफ़े में उनकी अपॉइंटमेंट हो जाती है। वो फिर कोर्ट से निकलता है। कोर्ट ने उसे पार्किंग टिकट दिए हुए होते हैं। जो पार्किंग चेक करने वाला होता है वो उसे बोलता है कि ये तुम्हारे कम है, तुम ज़्यादा टाइम वहाँ थे और इसलिए तुम्हें और एक टिकट लाना होगा, वरना तुम्हें पे करना पड़ेगा। सॉल उसे स्वीट टॉक करने की कोशिश करता है पर वो मानता ही नहीं। फिर हमें उसका चेहरा दिखता है, जो टिकट दे रहा होता है वो होता है माइक।
माइक की इस सीरीज में अब एंट्री हो चुकी है। माइक का भी ये पास्ट है, breaking bad में उसका फ्यूचर था जब वो गस के लिए काम वगैरह कर रहा था। तो अब हमें इस सीरीज में दिखेगा कि वो गस के लिए काम कैसे कर रहा था और माइक की ट्रांजिशन भी हमें इस सीरीज में दिखने वाली है। फिर सॉल कैटलमन से कैफे में मिलता है। कैटलमन की जो वाइफ होती है बेट्सी, वो सॉल को बता रही होती है कि हम इनोसेंट्स हैं, मेरे हस्बैंड ने कुछ भी नहीं किया और उस पर एक इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। वो बोलती है अगर हमने कुछ भी नहीं किया तो हमें लॉयर की क्या ज़रूरत है। फिर सॉल उन्हें कन्विंस करता है कि तुम्हें लॉयर की ज़रूरत है ही, क्योंकि अगर तुमने लॉयर नहीं लगाया तो तुम्हें वो कन्विक्ट कर सकते हैं। फिर उसका हस्बैंड सॉल से पूछता है कि हमें अब क्या करना पड़ेगा। सॉल फिर एक पेपर उसके पास होता है, उस पर एग्रीमेंट होता है, वो उस पर साइन करने के लिए बोल रहा होता है और फिर वो बोलता है कि अगर तुमने अभी साइन कर लिया तो मैं डिफेंस के लिए अभी स्टार्ट कर दूंगा। वो साइन करने ही वाला होता है पर बेट्सी उसे रोक लेती है। वो सॉल को बोलती है कि हमें एक दिन सोचना चाहिए। सॉल फिर डिसअपॉइंट हो जाता है। फिर से वो केटलमन को अपना क्लाइंट बनाना चाहता है, इसलिए वो उन्हें फोन गिफ्ट कर रहा होता है। ये फोन पर वो बात कर रहा होता है, तभी उसके गाड़ी के सामने एक स्केटर आता है और उसकी विंडशील्ड से टकरा जाता है। उसे बहुत लगा है ऐसा लग रहा होता है और फिर उसका ब्रदर भी वहाँ होता है। वो स्केटर बोलता है कि अब मैं पुलिस को कॉल करने वाला हूँ। सॉल बोलता है कि नहीं प्लीज़ पुलिस को कॉल मत करो। फिर वो उसे बोलते हैं कि तुम ये राइट कैसे करोगे, यानी वो उससे पैसे मांग रहे होते हैं। फिर सॉल को उनकी स्कीम पता चल जाती है, जिसको लगा हुआ होता है उसी को सॉल मारने लग जाता है। फिर वो दोनों खड़े हो जाते हैं। सॉल बोलता है कि ये जो तुम्हारी स्कीम है ये बहुत ही अच्छी है, पर तुम्हारा विक्टिम जो चॉइस है बहुत ही गलत है। मैं भी यही करा करता था, तुम मुझे उल्लू नहीं बना सकते। वो फिर उनसे पैसे मांगता है कि मेरी जो विंडशील्ड टूटी है इसके तुम्हें पे करना पड़ेगा। फिर वो दोनों वहां से भाग जाते हैं। नेक्स्ट सीन में सॉल हमें एक पार्लर में दिखाया गया है। ये वही पार्लर है सॉल ने जिसे जेसी को सेल करना चाहा था। उसने जेसी को बताया था कि अगर तुम्हें मनी लॉन्ड्रिंग करनी है तो तुम इस पार्लर को बाय कर लो। वही उसी पार्लर में अब सॉल रहता है। उस पार्लर के स्टोर रूम में वो जाता है और वही उसका ऑफिस भी होता है और वही वो सोता है। उसके मेल्स वगैरह देखता है तो बहुत सारे पेमेंट उसके ड्यू होते हैं। के नाम पर $26,000 का वो चेक होता है और ये चेक हैमलिन हैमलिन एंड मगिल का होता है। यहाँ हमें सॉल का एक्चुअल नेम पता चलता है। उसका नाम होता है जेम्स मगिल। ये एक्चुअली ये चेक उसके ब्रदर के लिए होता है। सॉल उस चेक को फाड़ देता है। फिर वो हैमलिन एंड हैमलिन मगिल के यहाँ आ जाता है। शॉर्ट होता है एच एच एम। फिर वो बॉस की मीटिंग जो हो रही होती है उस मीटिंग में घुस जाता है। उनको बोलता है कि तुमने ये जो चेक भेजा था ये अच्छा ट्राई था, पर हम ये चेक नहीं लेने वाले। मेरा ब्रदर अब इस एजेंसी में काम नहीं करता तो तुम्हें उसे सब पैसे दे देने चाहिए। वो अब इससे निकल जाना चाहता है। उसके thirty percent seventeen million dollars होते हैं, तो तुम्हें अब वो पे करना है। वहाँ का जो बॉस होता है हावर्ड, वो उसे बोलता है कि हमें तुम्हारा जो ब्रदर है वो हमें फिर से इस जॉब में वापस चाहिए।
और थोड़े दिन बाद वो वापस आ भी सकता है। हमें इस कंपनी का उसे पार्ट बनाना है, इसलिए वो उसे सेल नहीं कर रहे होते। सॉल बोलता है कि अब वो वापस नहीं आने वाला। फिर वो वहाँ से चला जाता है। जब वो लिफ्ट से बाहर निकलता है तो वहाँ एक डस्टबिन होती है। वो सारा गुस्सा उस डस्टबिन पर निकालता है। हमें प्रीवियस सीन में दिखाया गया था कि उस डस्टबिन को ऑलरेडी मार्क्स थे, यानी कि सॉल ने पहले भी उस डस्टबिन पर गुस्सा निकाला था। उस मीटिंग में किम भी होती है। सॉल और किम की पहले भी एक रिलेशनशिप हुई होती है, ये हमें फिर पार्किंग में दिखता है। सॉल उसे एक सिगरेट देता है और जैसे ये सीरीज प्रोग्रेस होगी वैसे हमें और भी इनकी रिलेशनशिप देखने को मिलेगी। फिर नेक्स्ट सीन में हमें एक घर में सॉल आते हुए दिखता है। उस घर में जाकर वो अपना जो मोबाइल होता है वो बाहर ही छोड़कर आता है। वो बहुत सारे सप्लाईज, खाने की चीज़ें वगैरह उस घर में लाता है। उस घर में इलेक्ट्रिसिटी नहीं होती, सब लाइट्स वगैरह बंद होते हैं। फिर वो एक लैंप लेता है और उससे वो सब देख रहा होता है। वो सारे सप्लाईज रख देता है और फिर घर में आ जाता है। फिर वो उसके ब्रदर से मिलता है। उसके ब्रदर को एक बीमारी होती है जिससे वो इलेक्ट्रिसिटी के आसपास नहीं रह सकता। अगर वो इलेक्ट्रिसिटी के पास गया तो उसे दर्द होता है, इसलिए वो सब लैंप्स वगैरह बंद कर कर वहाँ रह रहा होता है, इसलिए वो अपने ऑफिस नहीं आ पाता। सॉल उसके लिए हमेशा सब सप्लाईज लाता है, उसके लिए न्यूज़पेपर लाता है, सब उसके ख्याल वो रखता है। अब हमें मालूम होता है कि सॉल का ब्रदर चक उसे अपने शेयर्स नहीं सेल करने। वो सॉल को समझाने की कोशिश करता है अगर अड़ा रहा तो उन्हें अपनी कंपनी सेल करनी पड़ती है, और मैंने उस कंपनी को क्रिएट करने के लिए बहुत सारे वर्क्स आवर्स दिए हैं, बहुत सारे मेरे साल दिए हैं, मुझे वो कंपनी सेल नहीं करनी है। पर फिर सॉल उसे समझाता है कि अगर तुम उस कंपनी को सेल नहीं करोगे तो तुम अपना गुजारा कैसे करोगे, तुम रास्ते पर आ जाओगे और फिर तुम्हें कितना ट्रबल हो सकता है सब इलेक्ट्रिसिटी से। फिर चक बोलता है कि हावर्ड आया था, उसने मुझे एक चेक दिया है, वो सेवन हंड्रेड डॉलर्स का ही चेक होता है, वो उसे एक स्टाइपेंड की तरह उसे वो चेक दे रहा होता है। सॉल बोलता है कि ये पेनिस तुम्हें अब नहीं लेनी चाहिए, तुम्हें पूरे अपने पैसे कैश आउट करने चाहिए। चक उस पर नाराज हो जाता है और बोलता है कि मैं फिर से काम पर जाने वाला हूँ, मैं ऐसे घर पर ही नहीं बैठने वाला। सॉल फिर उसे सॉरी बोलता है। फिर चक उसे उसका मैच बॉक्स देता है। चक उसे बोलता है कि तुम्हारा जो मैच बॉक्स है वो एच एच एम की बहुत ही सिमिलर है, तो तुम ये यूज़ नहीं कर सकते। ये एक प्रोफेशनल कर्टिस से समझकर तुम अब अपना नाम चेंज कर लो, अपनी एजेंसी का नाम चेंज कर लो। सॉल ये देखकर नाराज हो जाता है। नेक्स्ट दिन हमें सॉल उन स्केटर को लोकेट करते हुए दिखता है। वो उनके पास जाकर उन्हें बोलता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ काम है, तुम अगर मुझे कुछ समय दोगे तो ये तुम्हारा बहुत ही प्रॉफिटेबल समय हो सकता है। वो फिर उन्हें एक स्टोरी बताता है जिसमें वो बोलता है कि जहाँ मैं रह रहा था वहाँ बहुत ही स्नो रहता था, वहाँ मैं एक ही हिट में सेवन थाउजेंड, एट थाउजेंड ऐसे पैसे क्लियर कर लेता था। वो उनसे पूछता है कि तुम कैसे क्लियर करते हो। फिर वो उसे बोलते हैं कि हमें सिक्स हंड्रेड एंड थर्टी डॉलर ही मैक्सिमम क्लियर किए थे।
फिर वो उन्हें एक जॉब देता है। वो फिर उन्हें केटलमन की यहाँ लेकर जाता है। जो बेट्सी होती है उसकी गाड़ी वो उन्हें दिखाता है। वो बोलता है कि तुमने मेरे साथ जो किया था यही तुम्हें बेट्सी के साथ करना है। उस, उसका प्लान होता है कि ये दोनों जब उससे टकराएंगे तब वो वहाँ जाएगा और बेट्सी का ट्रस्ट फिर से ले लेगा और फिर वो उसके क्लाइंट बन जाएंगे। वो उन्हें सब समझाता है और फिर वो नज़र रख रहा होता है बेट्सी के कार पर। बेट्सी कार में बैठती है और फिर वो वहाँ से निकलती है। सॉल उनको कॉल कर देता है। जब वो गाड़ी से टकराते हैं तब उस गाड़ी से कोई भी नहीं निकलता। वो हिट एंड रन का केस बन जाता है। वो गाड़ी वहाँ से चली जाती है। फिर वो दोनों ब्रदर उस गाड़ी का पीछा करते हैं। वो सॉल को कॉल करते हैं कि वो तो डायरेक्टली निकल गई। सॉल बोलता है तो ये तो गोल्ड माइन है, अभी हिट एंड रन का केस है तो इसलिए तुम्हें बहुत ज़्यादा पैसे मिल सकते हैं। फिर वो दोनों उसे बाईपास करने वाले होते हैं। जब वो उस घर तक पहुंच जाते हैं जहां उन्हें लगता है कि बेट्सी आ गई है, पर उस गाड़ी से एक ओल्ड वुमन निकलती है। फिर वो उसे ब्लैकमेल करने की कोशिश करते हैं और पैसे उससे ऐंठ रहे होते हैं। फिर वो उसे घर में लेकर जाती है। सॉल भी उस एरिया में आ जाता है और स्केटबोर्ड बाहर देखकर उस घर को ठकठकाता है। जब वो डोर ओपन होता है तो उस पर गन रखी हमें दिखती है। उस डोर से बाहर आता है टूको। टूको की फिर से एंट्री है breaking bad season one और टू के बाद। यही एपिसोड खत्म हो जाता है।